Hello friends, मैं हूं तरुणा और मैं लाती हूं आपके लिए इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग videos. अभी तक हमने बहुत से opposite वर्ड सीखे, antonyms सीखे। इनफैक्ट रिसेंटली अभी दो दिन पहले, तीन दिन पहले ही, या बोले लास्ट वीक मैंने एक नया वीडियो अपलोड किया था जहां पर मैंने आपको 50 antonyms बताए थे जो कि competitive exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो अभी तक हमने वर्ड्स के opposite देखे हैं, antonyms देखे, पर आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे phrasal verbs के opposite बताने जा रही हूँ जो हम डेली use करते हैं। अब सरप्राइज हैं कि कौन से ऐसे वर्ब्स हैं। अब जैसे मैं आपको कहूँ कि अपनी शर्ट पहन लीजिए या शर्ट उतार दीजिए, तो इनके लिए भी उतारना या पहनना, इनके लिए भी एक phrasal verbs है, पुट ऑन, राइट? पहन लेना पुट ऑन, उतारना opposite वर्ड हुआ, उतारने की इंग्लिश हुई टेक ऑफ। सो अगर आप देखें phrasal verb put on का opposite क्या हुआ, टेक ऑफ। आप अपने फ्रेंड्स को स्टेशन पर छोड़ने जाते हैं जब वो कहीं बाहर जाते हैं, तो दूसरे जगह पर जाते हैं, अपनी नानी दादी के यहाँ जाते हैं या घूमने जाते हैं, तो आप उनको छोड़ने जाते हैं? मैं तो जाती हूँ और कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पर उनको लेने भी जाती हूँ। तो इंग्लिश में कौन से वर्ड्स हैं इनके लिए? छोड़ना, drop off. I went to drop off my friend, मैं अपने फ्रेंड को छोड़ने के लिए गई। और Drop off का opposite क्या होगा? Phrasal verb, remember drop off phrasal verb है और इसका opposite है पिकअप। पिकअप भी phrasal verb है। अब मैं इसको ऐसे भी बोल सकती हूँ, I went to pick up my friend, मैं अपने फ्रेंड को पिकअप करने गई, रिसीव करने गई, लेने गई। इवन, uh, आपने देखा होगा बच्चों को बस स्टॉप पर पिकअप करने जाते हैं, जब छुट्टी होती है तो पिकअप करने जाते हैं कि नहीं आप? और मॉर्निंग में क्या करने जाते हैं? Drop off. So drop off and pickup are antonyms. अच्छा, बस की ही बात हो रही है तो बस में आप चढ़ते हैं? अब बस स्टॉप पर जाएंगे तो बस में चढ़ने के लिए ही तो जाएंगे ना। कैसी स्टूपिड हूं मैं भी। सो, चढ़ना, गेट ऑन, जो phrasal verb है चढ़ने के लिए वो है गेट ऑन। गेट ऑन के वैसे काफी मीनिंग्स हैं, पर गेट ऑन समथिंग का मीनिंग हुआ बस, ट्रेन, बोट या एयरक्राफ्ट में चढ़ना। I think we got on a wrong bus.
मेरे ख्याल से हम गलत बस में चढ़ गए हैं। और गेट ऑन का opposite होगा गेट ऑफ, मतलब नीचे उतरना। To leave a train, bus और aircraft. I tripped as I got off the train. जब मैं ट्रेन से उतर रही थी तो गिर गई। So get on, get off. अब आपने देखा होगा जो पुलिस है चोरों के पीछे भागती है और चोर भागते हैं पुलिस से बचकर। सो, पीछा करना और भागना दोनों ही opposite वर्ड पे। इनके लिए जो इंग्लिश वर्ड्स हैं, phrasal verbs हैं, वो है रन after समवन और समथिंग, किसी के पीछे भागना जो आपसे दूर जा रहा हो, right, to chase someone और something who is moving away from you. For example, why do you think dogs run after the cats? आपको क्यों लगता है कि जो डॉग्स हैं वो हमेशा बिल्लियों के पीछे भागते हैं? देखा है ना, कहीं पर भी अगर बिल्ली दिख जाए तो कुत्ते उनके पीछे भागते हैं, तो क्यों ऐसा है? सो, उनको चेज करना, उनके पीछे भागना, इसके लिए जो इंग्लिश phrasal verb है वो है रन after. और रन after का opposite phrasal verb है वो है रन अवे, किसी से दूर जाना। जैसे पहले भी हमने बात की है कि एक ही phrasal verbs के काफ़ी मीनिंग होते हैं, तो यहाँ पर रन अवे का मीनिंग हुआ to leave a place और a person, to avoid avoid the situation, right? For example, she ran away from her house when she was just 16. वो अपने घर से भाग गई, दूर चली गई थी जब वह सिर्फ 16 साल की थी। अब जो आज का लास्ट पेयर है, एंटोनिम पेयर है phrasal verb का, वो है speed up and slow down. Speed up सबको पता है, तेजी से आगे बढ़ना, गति बढ़ाना। मूव और वर्क मोर क्विकली, यानी गति बढ़ाना अपनी। इवन कार की भी आप स्पीड बढ़ाते हैं ना, तो वो भी स्पीड अप ही होता है। यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल दे सकती हूँ, I want to speed up my work as I don't want others to wait for me. मैं अपने कार्य की गति बढ़ाना चाहती हूँ, काम करने की गति बढ़ाना चाहती हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि दूसरे मेरे लिए वेट करें। और स्पीड अप का opposite phrasal verb है वो है स्लो डाउन, धीमा करना, गति धीमी करना। आप स्पीड अप और स्लो डाउन को बहुत इजीली कार के सेंस में समझ सकते हैं कि don't speed up, there is a speed hump ahead, गति तेज मत करो, आगे स्पीड हम्प है, पंपर्स होते हैं ना, वो है। और स्लो डाउन, Slow down your speed, अपनी गति को धीमी करें, तो वो चाहे कार की गति हो या आपके कार्य की गति हो, काम करने की गति हो, वर्क की गति हो, opposite सेम ही रहेगा। तो ये वैसे तो antonyms की ही क्लास थी, वीडियो है, पर यहाँ पर हमने वर्ड्स के नहीं phrasal verbs के antonyms सीखे। और ये सभी ऐसे phrasal verbs हैं जो हम अक्सर, अक्सर नहीं, मैं तो ये बोलूँगी कि हम डेली अपने डे टू डे लाइफ में use करते हैं इन सभी वर्ड्स को, तो इनके opposite भी आपको पता होने चाहिए। I am sure आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके लिए इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ इंफॉर्मेटिव भी होगा। अब आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे स्पीड अप और स्लो डाउन इन दो phrasal verb से एक एक सेंटेंस बनाकर ज़रूर बताइए, और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो अभी कर लें। बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आपको हमारे अपकमिंग videos के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिले। वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे लोगों को भी इस वीडियो के बारे में पता चले, उनको भी नॉलेज मिले। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice day, bye bye.